नमस्कार मित्रों चैत्रिय नवरात्री नौ अप्रेल मंगलवार को आरम हो जाएगी इसके साथ इमादरुगर के विबिन सरुपों की आरात्ना और पूजा आरम हो जाएगी और हिंदू नवबर्ष दो हजार इक्यासी आरम हो जाएगा इस नवबर्ष के जो राजा प्रदान रहेंगे वे मंगल रहेंगे और जिनके मंत्री शनी होंगे और गती प्रतान करने वाले शुक्र होंगे और उनके वाहन होगा बैल इसके साथ ये नवबर्ष बड़े ही हरसो लास के साथ में चत्रे नवरात्र की प्रतिपदाती थी यानि पहली नवरात्री से आरम हो जाता है और इसे के साथ ही मादरुगा के विविन प्रकार के स्वरूपों की भक्त आराधना करते हैं जो भी देवी की भक्त होते हैं सक्ति उपासक होते हैं वो इसमें पूर्ण रूप से सरदा और निष्टा के साथ में देवी की उपासना करते हैं व्रत नियमों का पालुन करते हैं और हर प्रकार से देवी को प्रसंद करने का जतन किया करते हैं नोई दिनों तक देवी के उपास्तना करने के पश्चाच में वे देवी से अपना मनवांचित मांगते हैं और देवी सादक की निष्टा देख करके और भक्ती देख करके उसे उसका मनो बिलाशी तेश्ट कार्य उसका सिद्ध करती है तता उसके मनो कामना पूर्ण करती है इसमें संदे नहीं है बसरते पूर्ण बक्ती बाव से देवी की उपासना नो दिनों तक की जानी चाहिए इसके साथ में नवरात्री की दिनों में महाविद्याओं दश महाविद्या उपासना भी की जाती है जिसके अंतरगत दसों महाविद्याओं की उपासना की जा सकती है जिसमें प्रमुकुरुप से मा पिता बगला मुखी की उपासना, मा दुमावत की उपासना, मा तारा की उपासना, मा चिन्नमस्तिका की उपासना, मा काली की उपासना इत्यादी की जाती है और हर प्रकार के अपने अभीष्ट संकल्प की सिद्धी के लिए संकल्प लेकर के ही मंत्रजब किया जाता है माविद्याओं के अलवा विभिन प्रकार के चंत्र साथना अभी इस दोरान देविय साथना संपन की जाती है इसमें अपसरा साधना और योगीनी साधना समिली थे अपसरा साधना समोन सक्ति एवं कहीं प्रकार किस्तियों को प्राप्ट करने के लिए की जाती है आकंशन सक्ति प्राप्ट करने के लिए की जाती है और अपनी इच्छा नुसार जो वर है प्राप्ट करने के लिए इस द और देवी उसे हर प्रकार के सारे धरती लोग पाता लोग और आकास लोग हर प्रकार के लोगों की सब बातें उस सादक को सोचित करती है चता हर प्रकार के सादक की रक्सा करती है और सादक की कारे में आने वाली बाधाओं को अपसरा दूर करती है इसमें प्रमुक रूप से कुंडला हारनी अपसरा एवं उर्वसिर अपसरा के साधना की जाती है साधना 21 दिन की होती है और नवरात्री में पारम की जा सकती है इसके लावा अपनी बड़ी से बड़ी कामना के पूरती है तु कामेस्वरी योगिने की उपासना की जाती है जो कि हर प्रकार के विक्ति की चैविक्ति के भाग्य में अगर कुछ लिका ना हो तो भी वो उसे उस देवी की सायता से प्राप्त हो जाता है बसरते इन साधनाओं के अंतरगत कई नियमों का पालन करना पड़ता है ब्रमचरे का पालन करना पड़ता है और सादक हर प्रकार से एकांतिस्तान में बैट घर के साधना की जाती है और इस देवी की सायता से सादक बड़ी से बड़ी विप्दा से पार पा जाता है और हर प्रकार की बादा देवी सोयम ही दूर कर देती है देवी सादक के सन निकट रह करके सादक की सद्यव देखबार करती है रक्षा करती है इसमें संद्य नहीं है ये बड़ दुलब और अलोक तंतर साधना है और विशेशुरुप से कई राजा मारा आजा तक इस सिद्धी को सिद्धिक्या करते थे इसलिए इसे बड़ी हिमान एक सादना मारना जाता है इसके अलावा भी कई सादना है जो की की जाती है जो व्यक्ति जोतिस का काम करते है उनके लिए या जोतिस सीखना चाते है उनके लिए पंचांगुली सिद्धी जो भी नवरात्री में की जाती है पंचांगुली देवी का इस्तान अपने हस्त के म इस देवी की सायता से सादक को सामने वाले वक्ति का भूत भविस्य और वर्तवान काल ग्यात हो जाता है। और विशेश रूप से इसे नवरात्री के दुनों में शुरू किया जाता है और इसकी सिद्धी 30 दिन में लगबग पूर्ण होती है। इन सबी सादनाओं के सिद्ध यंतर अपने गुरू से प्राप्त करके उस यंतर को 55 पुजन करने के पश्चात में बाजोट पर अश्ट दल बना करके उस ते उपर इस्थापित करना चाहिए। उसके समकक शगूति का इस्त्यापित करके फिर अपने गूरुदारा ही दी गई प्रदत माला से ही इनका जब करके इनकी सिद्धी हासिल की जाती है। साधना के आखिरी दिनों में मंत्र सिद्ध होने लगता है और साधक को अनुवव प्राप्थ होने लगते हैं। अपने अनुपव अपने गुरू के सिवाए किसी को बताने नहीं चाले जाए। ऐसा करने से देवीरु स्टोकर के साधना की सिद्धी नश्ट कर देती है। फिर दुबारा मेहनत करने परो सिद्धी उसे प्राप नहीं होती है। घंडिवाद।